एक अनोखे छोटे से शहर में मन्शू नाम का एक लड़का रहता था। जब वह कुछ और पाने की चाहत में सितारों को देख रहा था तो उसकी आखे सपनों से चमक उठी। बच्चपन से ही मन्शू का दिल टेकनोलोजी के लिए धड़कता था। वह स्थानिय इलेक्ट्रोनिक स्टोर में घंटों बिताता था। नवीनतम गैजेट्स को देख कर आश्चरयचकित होता था। उनमें मौजूद संभावनाओं की कलपना करता था। लेकिन वास्तविक्ता कठोर थी। उनके परिवार को गुजारा चलाने के लिए संघर्ष करना पड़ता था और सबसे साधारन गैजेट्स खरीदना भी एक असंभव सपने जैसा लगता था। एक मन्हूस दिन। मन्शू ने खुद को आइने में देखा और एक प्रतिज्या की। चाहे कुछ भी करना पड़े। वह अपना भाग्य बदल देगा। उम्मीदों से भरा दिल और सपनों से भरा थैला लेकर मन्शू दुनिया में अपनी राह बनाने के लिए यात्रा पर निकल पड़ा। लेकिन राह आसान नहीं थी। मन्शू को अंगिनत बाधाओं और चुनोतियों का सामना करना पड़ा जिससे उसके सपनों के पट्री से उतरने का खत्रा था। फिर भी अंधेरे के बीच उन्हें ऐसे सहयोगी मिले जो उन पर विश्वास करते थे और सबसे कठिन समय से निपटने में उनकी मदद करते थे डौट दृड संकल्प और अटूट दृड़ता के साथ मन्शू ने हार मानने से इनकार करते हुए अपना दिल और आत्मा अप दूसरों के लिए प्रेरणा की किरण बनकर खड़े हुए जैसे ही मन्शू ने चारों और उन गैजेट्स को देखा जो एक समय पहुत से बाहर लगते थे उसे एहसास हुआ कि असली जादू उन उक्करणों में नहीं है बलकि उस यात्रा में है जो उसे यहां तक ले आई ह और इसलिए मन्शू की कहानी अंगिनत अन्य लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गई जिसने यह साबित कर दिया कि जुनून दृढ़ता और खुद पर विश्वास के साथ कुछ भी संभव है